स्वागत है आपका education RP study point पर। आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं साइंस का सेकेंड चैप्टर जिसका नाम है अम्ल क्षार और लवण। अब हम आप लोगों को आगे पढ़ाते हैं। जैसे कि चैप्टर नंबर टू का पहला टॉपिक है अम्ल। समझेंगे कि अम्ल क्या होता है, इसकी विशेषताएँ क्या होती हैं। तो आप लोग हेडिंग लिख लेंगे अम्ल की विशेषताएँ। देखिए, जो अम्ल होते हैं उनका हमारे दैनिक जीवन में बहुत ही उपयोगी महत्व है। जैसे कि जो स्वाद में खट्टे होते हैं अम्ल कहलाते हैं। नींबू, दही, ये सभी चीज़ें हमें खट्टी लगती हैं तो इन सभी चीज़ों में अम्ल पाया जाता है। तो इसकी पहली विशेषता क्या हो गई कि अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं। दूसरा पॉइंट दूसरा पॉइंट हम ये कह सकते हैं कि ये जलीय विलयन में H प्लस आयन देते हैं। यदि इनको हम किसी भी जल, जलीय विलयन में घोलते हैं तो उसमें क्या करेंगे, ये H प्लस आयन देंगे। ये चीज़ें हम प्रयोगशाला में देख सकते हैं। H प्लस आयन देते हैं। अब हम लोग तीसरा पॉइंट कह सकते हैं यहाँ पे कि ये जो नीला लिटमस पेपर होता है उस नीले लिटमस पेपर को लाल रंग में परिवर्तित कर देते हैं। अगर हम अम्ल में नीला लिटमस पेपर डालेंगे तो उसका रंग लाल कर देंगे। अब हम अम्ल के कुछ उदाहरण समझेंगे। जैसे कि ये दो टाइप के होते हैं, एक प्रबल अम्ल, एक दुर्बल अम्ल। तो सबसे पहले इनको हम डिवाइड कर लेते हैं। उदाहरण, अब जानेंगे कि प्रबल अम्ल क्या होता है। देखिए, जैसे कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो होता है वो प्रबल अम्ल कहलाता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। और सल्फ्यूरिक अम्ल। अब देखिए, जो ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है इसका रासायनिक सूत्र होता है एच सी एल, और जो हमारा सल्फ्यूरिक अम्ल होता है इसका होता है H two S O four. तो ये हमारे होते हैं प्रबल अम्ल। अब हम लोग जानेंगे दुर्बल अम्ल क्या होता है, जैसे कि ऑक्जेलिक अम्ल, एसिटिक अम्ल। और हमारा साइट्रिक अम्ल। तो ये हमारे आते हैं दुर्बल अम्ल के अंतर्गत। अब हम लोग जानेंगे कि ये सांद्र अम्ल और तनु अम्ल किन्हें कहते हैं। देखिए, जो सांद्र अम्ल होता है, सांद्र अम्ल में अम्ल की प्रतिशतता जल से ज़्यादा होती है। जो अम्ल होगा उसकी प्रतिशतता जल से ज़्यादा होगी, तो ऐसे अम्ल क्या कहलाएंगे? सांद्र अम्ल। उसके बाद आते हैं तनु अम्ल। देखिए, जो तनु अम्ल होते हैं उसमें उसमें क्या होता है, जो अम्ल होता है अम्ल की अपेक्षा जल अधिक मात्रा में पाया जाता है, ऐसे क्या कहलाते हैं? तनु अम्ल। अब हम लोग समझेंगे कि क्षार किन्हें कहते हैं, उनकी विशेषताएं क्या होती हैं।
अब देखेंगे कि हम लोग क्षार क्या होता है। क्षार जो होते हैं इनका जो स्वाद होता है वो कड़वा होता है, मतलब ये कसेले या तीखे होते हैं। तो क्या लिख सकते हैं हम लोग? क्षार का स्वाद कड़वा होता है। दूसरा पॉइंट, ये लाल लिटमस पेपर को नीले लिटमस पेपर में परिवर्तित कर देते हैं। ये हमारा दूसरा पॉइंट हो गया। जो कि अब हमारा तीसरा पॉइंट है और इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ये जो क्षार होते हैं जलीय विलयन में OH माइनस आयन या हाइड्रोक्सी आयन देते हैं, ये मेन पॉइंट होता है। तो क्या लिख सकते हैं? क्षार जलीय विलयन में OH माइनस या फिर हम लोग हाइड्रोक्सी आयन बोल सकते हैं, OH माइनस आयन देते हैं। अब जो इनके उदाहरण होते हैं वो भी दो प्रकार के होते हैं, प्रबल क्षार और दुर्बल क्षार। देखिए जो प्रबल क्षार होते हैं उसमें आता है NaOH, जिसको हम लोग सोडियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं, KOH जिसको हम लोग पोटेशियम हाइड्रोक्साइड बोलते हैं, उसके बाद CaOH का होल ट्वाइस, इसको हम लोग बुझा चूना साधारण भाषा में या फिर रासायनिक नाम इसको कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बोल सकते हैं। उसके बाद आते हैं हम लोग दुर्बल अम्ल पर, दुर्बल क्षार पर। जो दुर्बल क्षार होता है वो होता है NH4OH, जिसको हम लोग बोलते हैं अमोनियम हाइड्रोक्साइड। इन सभी के आप लोग रासायनिक सूत्र और रासायनिक नाम लिख लेंगे। अब हम लोग इस टॉपिक पे आगे बढ़ेंगे। अब हम आप लोगों को बताएंगे कि सूचक क्या होता है।
देखिए जो सूचक होता है इसका मतलब होता है इंडिकेटर्स, मतलब किसी भी चीज़ को इंडिकेट करना। ये क्या करता है, यदि कोई विलयन दिया गया है उसमें ये अम्ल या क्षार होने की सूचना देता है, वो सूचक कहलाता है। तो सूचक की परिभाषा क्या होती है? वह रासायनिक पदार्थ, या फिर लिख सकते हैं वह पदार्थ जो किसी विलयन के अम्ल या क्षार होने की सूचना देता है, सूचक कहलाते हैं। अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स होते हैं, वो समझेंगे। नंबर एक पे आता है लिटमस पेपर। सबसे पहले हम लोग लिटमस पेपर के बारे में जान लेते हैं। देखिए, लिटमस पेपर नीले और लाल रंग में पाया जाता है। वास्तव में इनका रंग ऐसा नहीं होता है। लिटमस पेपर एक पौधे से पाया जाता है जो कि थैलोफाइटा वर्ग के लीचेन पेड़ से प्राप्त होता है। इसका वास्तविक रंग बैंगनी होता है। प्रयोगशाला में इसका प्रयोग करके इसका रंग परिवर्तित किया जाता है। ये जो लिटमस पेपर होता है, अगर इसको अब ये लिटमस पेपर को अम्ल के लिए लिया गया है तो क्या करता है, नीले लिटमस पेपर को अम्ल में डालेंगे तो उसका रंग ये लाल कर देता है। तो इसके लिए एक ट्रिक है, अनिल। अनिल का क्या मतलब है? आ का मतलब है अम्ल में डालेंगे कौन सा, नीला लिटमस पेपर, तो उसका रंग ये क्या कर देगा, लाल कर देगा। इस तरीके से हम लोग समझ सकते हैं कि अगर कोई अम्ल है, अम्ल में नीला लिटमस पेपर डालते हैं तो लाल कर देता है। जस्ट इसका अपोजिट हो जाता है क्षार में। क्षार में क्या होता है, अगर क्षार में हम लोग नीला लिटमस पेपर डाल रहे हैं तो उसका रंग ये लाल कर देता है। इस तरीके से हम लोग समझ सकते हैं कि नीला लिटमस पेपर क्या होता है, किस रंग को किसमें डालेंगे तो क्या परिवर्तित कर देगा। अब दूसरे एग्जाम्पल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं।
फिनोफ्थलीन पाउडर, देखिए फिनोफ्थलीन पाउडर हमारा सफ़ेद रंग का होता है। अगर इसको अम्ल में डालेंगे तो उसका रंग रंगहीन रहेगा। यदि उसको हम लोग क्षार में डाल दें तो उसका रंग ये गुलाबी कर देता है। देखिए इस तरीके से हम लोग समझ गए कि सूचक क्या होता है। अब हम लोग आगे पढ़ते हैं रासायनिक गुण। अब जैसे कि अम्ल है और क्षार है, ये दोनों किसी भी तत्व या धातु से अपक्रिया करते हैं या फिर किसी भी रासायनिक पदार्थ से अपक्रिया करते हैं तो क्या उत्पाद बनाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ले लेते हैं अम्ल, एक तरफ ले लेते हैं क्षार। अब देखिए जो अम्ल धातु से अपक्रिया करता है तो क्या बनाता है, यहाँ पे लिख लेंगे धातुओं से अपक्रिया। देखिए कोई भी अम्ल अगर धातु से अपक्रिया करता है तो लवण प्लस हाइड्रोजन गैस बनाता है, हाइड्रोजन गैस। तो कोई एक अम्ल ले लेते हैं, जैसे हमने ले लिया एच सी एल, इसने जिंक कोई धातु है, जिंक धातु होती है, उससे अपक्रिया करेगा तो जिंक क्लोराइड बना देगा Z N C L two, और साथ में हाइड्रोजन गैस निकाल देगा। अपक्रिया बैलेंस करने के लिए टू यहाँ पे लगा देंगे। अगर धातु अम्ल से अपक्रिया करता है तो लवण तथा हाइड्रोजन गैस बनाती है। अब देखेंगे जो क्षार से अपक्रिया करते हैं धातुएँ तो क्या होता है। अब जो क्षार धातु से अपक्रिया करता है तो ये भी लवण और हाइड्रोजन गैस मुक्त करते हैं। इसके एग्जाम्पल के लिए हम लोग ले लेते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिसको एन ए ओ एच कहते हैं। जिंक से अपक्रिया करा देते हैं तो ये बना देता है sodium zincate, N A two Z N O two, और हाइड्रोजन गैस बाहर निकल जाती है। अपक्रिया बैलेंस करने के लिए यहाँ पे टू लगा देंगे। देखिए कितनी ही आसानी तरीके से हमें पता चल गया जो धातुएं होती हैं अम्ल और क्षार से अपक्रिया करती हैं तो क्या बनाती हैं। अब हम लोग इससे आगे बढ़ेंगे।
अम्ल और क्षार जब धातु कार्बोनेट या बाई कार्बन कार्बोनेट के साथ अपक्रिया करते हैं तो क्या बनाते हैं? क्या? बाई कार्बोनेट से अभिक्रिया। इसके लिए हम लोग सबसे पहले समझेंगे कि अम्ल से अपक्रिया करके ये क्या बनाते हैं। तो जब अम्ल से एम कोई धातु ले लेते हैं और कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट, एम कोई मेटल और एच सी ओ थ्री को बाइकार्बोनेट कहते हैं, ये अभिक्रिया करते हैं तो क्या बनाते हैं? तो ये हमेशा ही लवण, कार्बन डाइऑक्साइड गैस और जल बनाते हैं। अब इसका एक एग्जाम्पल ले लेंगे। एच सी एल हमने कोई अम्ल ले लिया, एम की जगह पे कोई मेटल ले लिया हमने सोडियम, सोडियम कार्बोनेट बन गया यहाँ पे। सोडियम कार्बोनेट के साथ अपक्रिया करेगा तो क्या बनाएगा? लवण, जो कि एन ए सी एल है, सोडियम क्लोराइड जिसको बोलते हैं, साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस और जल निकाल देगा। अपक्रिया बैलेंस करने के लिए देखेंगे यहाँ पे सोडियम टू है, यहाँ पे वन है, तो इधर टू से मल्टीप्लिकेशन, और यहाँ पे क्लोरीन वन है, यहाँ पे भी वन है, लेकिन दो से गुणा करने पर ये टू हो गया, तो यहाँ पे दो से गुणा कर देंगे। तो इस प्रकार ये अपक्रिया हमारी बैलेंस हो गई और ये क्या हो गया? धातु कार्बोनेट के साथ अपक्रिया। एक एग्जाम्पल ले लेंगे हम धातु बाइकार्बोनेट के साथ अपक्रिया। अब अम्ल की जगह पे हमने फिर से एच सी एल ले लिया, रिएक्शन करा दी sodium bicarbonate N A H C O three, फिर से ये लवण बना देगा और कार्बन डाइऑक्साइड गैस साथ में जल निकाल देगा। अब देखेंगे कि ये अपक्रिया पूर्णतया कंप्लीट है कि नहीं। हाँ, ये अपक्रिया पूर्णतया कंप्लीट है। इस प्रकार हमें पता चल गया कि जो अम्ल होते हैं धातु कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट के साथ अपक्रिया करते हैं तो क्या बनाते हैं। देखिए जो ये क्षार होते हैं, क्षार अपक्रिया ही नहीं करते हैं धातु कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट के साथ। तो नोट में जरूर लिख लेंगे, जो क्षार होते हैं वो धातु कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट के साथ अपक्रिया नहीं करते हैं। देखेंगे कि अम्ल और क्षार आपस में अपक्रिया करते हैं तो क्या बनाते हैं। देखिए अम्ल और क्षार सदैव आपस में अपक्रिया करके लवण तथा जल बनाते हैं।
अम्ल और क्षार की परस्पर जब अपक्रिया होती है, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हमने ले लिया H C L plus N A O H, ये दोनों जब आपस में अपक्रिया करते हैं तो लवण जो कि सोडियम क्लोराइड और जल बना देते हैं। तो ये अपक्रिया हमारी कहलाती है अम्ल क्षार अपक्रिया। दूसरी अपक्रिया यहाँ पे आ जाती है उदासीनीकरण अपक्रिया। उदासीनीकरण अपक्रिया के का भी एग्जाम्पल ये है, लेकिन इसकी परिभाषा कुछ इस तरह से लिखी जाती है, जब अम्ल और क्षार परस्पर अपक्रिया करते हैं तो लवण तथा जल बनाते हैं, अतः इसे उदासीनीकरण अपक्रिया कहते हैं। अब आगे हम लोग पढ़ते हैं धातु ऑक्साइड के साथ जब ये अपक्रिया करते हैं तो क्या होता है। जो धातु ऑक्साइड होते हैं ये क्षारीय प्रकृति के पाए जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे ले लेते हैं, क्षारीय होते हैं धातु ऑक्साइड, जैसे कि कैल्शियम ऑक्साइड हुआ, मैग्नीशियम ऑक्साइड हुआ, इन दोनों की प्रकृति क्या होती है, क्षारीय होती है। अब क्या अम्ल से अपक्रिया करेंगे तो क्या बनाएंगे, अम्ल की जगह पे हमने फिर से ले लिया H C L, calcium oxide से अपक्रिया करा देते हैं। जब भी ये कैल्शियम ऑक्साइड या फिर किसी धातु ऑक्साइड से अपक्रिया करते हैं तो ये हमेशा लवण तथा जल बनाते हैं। तो कैल्शियम रिएक्शन करके कैल्शियम क्लोराइड जो कि लवण और जल बना देगा। अपक्रिया बैलेंस करने के लिए देखेंगे क्लोरीन इधर दो है तो इधर भी दो लगा देंगे। अब इधर हाइड्रोजन दो हो गया और यहाँ पे भी हाइड्रोजन दो हो गए, अतः कह सकते हैं अपक्रिया हमारी संतुलित है। अब इसके आगे हम लोग बढ़ते हैं से अपक्रिया। जो अधातु ऑक्साइड होते हैं वो क्षार से अपक्रिया करते हैं, क्योंकि जो अधातु ऑक्साइड होते हैं वो अम्लीय प्रकृति के पाए जाते हैं। तो जो क्षार होते हैं वो अधातु ऑक्साइड से अपक्रिया करके अधातु ऑक्साइड से अपक्रिया करके लवण तथा जल बनाते हैं। क्षार NaOH हमने ले लिया, क्षार कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ले लिया, और अधातु ऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड हमारा अधातु ऑक्साइड होता है। तो ये जब परस्पर अपक्रिया करते हैं तो लवण बनाते हैं, जो कि कैल्शियम कार्बोनेट बन गया और जल बाहर हो गया। आज के लिए इतना काफ़ी है। अगला, अब आपको इसका अगला भाग अगली वीडियो में मिल जाएगा। अगर आपने पहला चैप्टर नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।